दोस्तों इन दिनों Star Plus पर गुम है किसी के प्यार में सीरियल काफी ज़ादा पापुलर हो रहा है और इसे Star Plus का Most Popular सीरियल भी कहा जा रहा है क्योंकि ये सीरियल दर्शो को द्वारा सबसे ज़ादा पसंद किया जा रहा है जिसकी वज़ा है इस सीरियल में नजर आ रही ट्राइंगल लव स्टोरी और सई जोशी और ACP विराट इसी वज़े से ये TRP के मामले में भी आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि कुछ करीवी सूतरों से ये पता चला है कि गुम है किसी के प्यार में सीरियल का अपकमिंग एपिसोड और भी जादा इंट्रेस्टिंग और मिस्टीरियस होने वाला है इसमें आगे साई जोशी एक बेबी गर्ल की मा बनती हुई भी नजर आएंगी जी हाँ तो इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत खुसे में साई जोशी की बात नहीं मानते वे जा रहा होगा तो साई जोशी उसे पीछे पीछे रोकने के लिए जाएगी और इसलिए साई वीराट के पीछे भाग रही होगी तबी उसी समय साथ हाथसा हो जाएगा जी हाँ दोस्तों इस बार सेरियल में हमें ये देखने क मिलेगा कि विराट के चक्कर में सही अपनी जान भी गवाने वाली है क्योंकि इस बार सही जोशी नहीं चाहती कि विराट उससे दूर जाए और फिर हमेशा के लिए उससे दूर हो जाए और ऐसे ही जब सही भाग रही होती है और विराट गाड़ी में बैठ जाएगा तो एक गाड़ी में बठा कर उसे हास्पिटल ले जाएगा जहां सहीं खून से लत्पत होगी और गिरने की वज़े से उसके सिर पर घहरी चोटा जाएगी फिर विराड भी डॉक्टर के पीछे भागता हुआ जाएगा और बोलेगा सहीं को कुछ नहीं होना चाहिए कुछ समय बाद जब डॉक्टर बाहर आएंगे तो सहीं खत्रे से बाहर निकल गई होगी और फिर डॉक्टर विराड को एक खुश खबरी देंगे और वो ये कि सहीं अब प्रेगनेंट हैं जिसको सुनकर विराड बहुत खुश हो जाएगा और भागता हुआ अंदर जाएगा और सहीं जो खुशी एक बेबी गर्ल को जन्म देंगी जिसकी वज़े से सहीं और विराड के खुशियां फिर से वापस लोट आएगी तो दोस्तों क्या आप भी गुम हैं किसी के प्यार में सीरियल के अपकमिंग एपिसोड को लेकर एक्साइटेड हैं आप अपनी राय हमें कमेंट ब खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले